नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं स्मार्टफोन के माध्यम से गरीबी को दूर करने के बारे में। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ऐसी बातें हुई हैं यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में। दरअसल यूएनजीए में चली बातों के दौरान एक खास डाटा प्रस्तुत करते हुए यह बताया गया कि भारत ने 800 मिलियन लोगों को गरीबी से बाहर निकाला है सिर्फ और सिर्फ स्मार्टफोन की सहायता से। 800 मिलियन अर्थात 80 करोड़ लोगों को भारत ने सिर्फ स्मार्टफोन का उपयोग करते हुए गरीबी से बाहर निकाल लिया है। क्या किसी को यह पता था कभी कि जिस स्मार्टफोन को हम लोग यूज कर रहे हैं उसका इतना महत्वपूर्ण डाटा हमारे सामने आएगा और उससे ही हमारे देश के अंदर गरीबी के उन्मूलन के लिए कार्य किए जाएंगे? ये तो कभी शायद किसी ने सोचा ही नहीं था, लेकिन ये हमारे देश में हुआ। कैसे हुआ, इन सभी चीज़ों को भी समझना है और इसके अकॉर्डिंग चीज़ों को आगे बढ़ाना है। ये सारी बातें हमें बता रहे हैं ये साहब। अब दरअसल ये है कौन, यह भी समझ लीजिए। जैसे कि आपको मैंने बताया कि सारी बातें हुई हैं यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के अंदर। तो आज के समय में वर्तमान में यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में यही साहब अध्यक्ष के पद पर हैं और साहब का नाम है डेनिस फ्रांसिस। इन्होंने यूएनजीए में बोलते हुए सारा डाटा प्रस्तुत किया और कुछ महत्वपूर्ण बातें बताई। इन्होंने यहाँ पर यह बताया कि देखिए, जो देश तेजी से विकास करना चाहते हैं उनके लिए ज़रूरी है कि वह तकनीक को, डिजिटलीकरण को अपने आधार के रूप में इस्तेमाल करें। यदि आप तेजी से उभरना चाहते हैं तो अपने देश के अंदर आधार के रूप में अगर तकनीक को स्थापित कर देते हैं, डिजिटलीकरण को स्थापित कर देते हैं, तो उस दौरान आप चीज़ों को बहुत अधिक सुधार सकते हैं। इन्होंने बताया कि भारत ने पिछले पाँच से छः वर्षों के दौरान तकनीकों का बहुत अच्छा इस्तेमाल किया और पाँच से छः वर्षों में सिर्फ और सिर्फ स्मार्टफोन का यूज़ करते हुए 80 करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकाल लिया है। सिर्फ बात इतनी ही नहीं थी, इन्होंने यह कहा कि पूरे के पूरे ग्लोबल साउथ को भारत से इंस्पिरेशन लेनी चाहिए और ये वास्तव में सच्चाई है। आज के समय में अभी बहुत सारे देश 5G technology को स्टैब्लिश ही नहीं कर पाए हैं ठीक से, 5G तकनीक वहाँ ठीक से काम ही नहीं कर पा रही है और हमारे यहाँ 5G पूरी तरह से बहुत बढ़िया चल रही है, उपयोग भी हम लोग कर रहे हैं और काफ़ी अच्छे से हर जगह नेटवर्क और इसकी उपलब्धता हमें देखने को मिल जा रही है, जबकि बहुत सारे देश इस मामले में पीछे हैं, यानी कि वे तकनीक को अच्छे से अपने यहाँ पर स्थापित नहीं कर पा रहे हैं। यह हमें समझ में आ जा रहा है। इन्होंने ग्लोबल साउथ के लिए कहा कि देखो, आपको भारत से सीखना चाहिए कि कैसे तकनीक को स्थापित किया और अपने देश की एक बड़ी जनसंख्या को गरीबी से बाहर निकालने का कार्य यहाँ पर कर लिया है भारत ने। इन्होंने कहा इसके पीछे की अगर आपको स्थिति को समझना है तो आपको ग्रामीण भारत में जाना होगा। ग्रामीण भारत जो एक समय तकनीकों से पूरी तरह से अनजान था, तकनीकों के बारे में कुछ नहीं जानता था, स्मार्टफोन नहीं पता था, फोन नहीं पता था, नेटवर्क ही नहीं आते थे एरिया में।
नेटवर्क कवरेज ही नहीं थी। नेटवर्क कवरेज हो तो फोन उपयोग करने की सोचे। लेकिन पिछले पाँच से छह सालों में भारत में इतना ज़्यादा परिवर्तन हुआ है कि दूर दराज के ग्रामीण क्षेत्रों में सब जगह टावर स्थापित किए गए हैं, नेटवर्क की पहुंच सुनिश्चित की गई है और नेटवर्क की पहुंच अब आज के समय में इस प्रकार स्थापित हो गई है कि एक किसान जिसे सिर्फ और सिर्फ बीज बोने से, फसलों को काटने से मतलब हुआ करता था, फसलों को बेचने से मतलब हुआ करता था, आज के समय में वह किसान बाकी और चीज़ों की तरफ ध्यान भी दे रहा है। किसान स्मार्टफोन यूज कर रहा है, स्मार्टफोन के माध्यम से अपनी कृषि के लिए जानकारियां प्राप्त कर रहा है। वहीं साथ साथ आज के समय में ग्रामीण क्षेत्रों में बसने वाले बहुत सारे लोग डिजिटल पेमेंट कर रहे हैं स्मार्टफोन की सहायता से, अपने ऑर्डर्स के लिए पेमेंट कर रहे हैं स्मार्टफोन की सहायता से। ये सारा का सारा काम इस प्रकार आगे हुआ है। ग्रामीण भारत आगे बढ़ा है, तकनीक को समझने लगा है, डिजिटलीकरण को समझने लगा है, तब जाकर के चीजों में सुधार हो पाया है, अन्यथा इतना बड़ा परिवर्तन नहीं हो पाता। हालांकि ग्लोबल साउथ में आज भी असमानता है चीजों को लेकर के, पर समानता की मांग की जा रही है, समानता स्थापित की जानी चाहिए। ग्लोबल साउथ के सभी देशों को अपने यहाँ पर परिस्थितियों को, स्थितियों को, आर्थिक स्थितियों को सुधारने के लिए यह जरूरी है कि आप समानता को समझें, आप समझें कि तकनीकों की समानता किस प्रकार से होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि अगर आपके देश में समझदार पढ़े लिखे लोग हैं तो सिर्फ आप उन्हीं को ही नेटवर्क और तकनीक उपलब्ध करवाएंगे। अगर आप अपने पिछड़े क्षेत्रों में, ग्रामीण क्षेत्रों में तकनीकों को इस प्रकार से उपलब्ध करा देते हैं तो देखिए कितना बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन आप ला सकते हैं। ये भारत ने एक नया और बड़ा माइलस्टोन यहाँ पर क्रिएट किया है। ये आपको समझना होगा, तभी इसके माध्यम से सभी चीजें हो पाएंगी। तो आज के समय में ये बात वास्तव में सच्चाई है कि ग्रामीण भारत बहुत अधिक स्मार्टफोन का उपयोग कर रहा है। यदि डाटा नहीं समझना तो आप लोग चाहें तो बहुत सरल चीज, आप अपने इंस्टाग्राम की रील्स या फिर या फिर यूट्यूब की शॉर्ट्स को देख सकते हैं, वहां भी ग्रामीण भारत आपको आज के समय में बहुत अच्छे से देखने को मिल जाएगा, है ना। बहुत सारे खास लोग ऐसे होंगे जिनको शायद आज के समय में आप लोग बहुत अच्छे जान रहे होंगे, पहचान रहे होंगे, जो इस प्रकार से रूरल एरियाज से जुड़े हुए हैं, लेकिन कनेक्ट हो चुके हैं तकनीकों से, स्मार्टफोन को समझ रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं, पेमेंट्स भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। उसके माध्यम से ही बड़ा परिवर्तन ये हो पाया है। अगर भारत के डिजिटलाइज होने की हम लोग चीज़ों को समझें तो इसके लिए जिम्मेदार माना जाता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। इन्होंने वर्ष 2014 में प्रधानमंत्री पद संभालने के बाद में एक खास अभियान शुरू किया था, जिस अभियान का नाम था डिजिटल इंडिया। डिजिटल इंडिया अभियान के तहत इनकी यही मुहिम थी कि चीज़ों को जितना हो सके डिजिटलाइज करो, चीज़ों में डिजिटलाइज हो जाओ, आगे बढ़ो। डिजिटलाइजेशन के इसी कड़ी के अंदर हमने यह देखा कि ऑनलाइन पेमेंट्स का दौर शुरू हुआ। पेटीएम आता है, ऑनलाइन पेमेंट्स होना शुरू हो जाती है, लेकिन इस दौरान सिचुएशन यह थी कि पहले बैंक अकाउंट से पैसा डिडक्ट होकर के पेटीएम के वॉलेट में आता था, फिर पेटीएम वॉलेट से हम लोग किसी को शॉप पे पे करते थे या बाकी जगहों पर पे करते थे, ये चीज़ चला करती थी। लेकिन वर्ष 2016 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने देश भर के लिए डीमोनेटाइजेशन अनाउंस किया, 500 और 1000 के नोटों को पूरी तरह से रोक दिया यहाँ पर कि अब देश में नहीं चलने वाले। डीमोनेटाइजेशन के साथ साथ ही अब लोगों के मन में कैश को लेकर के चिंता थी, लेकिन लोगों के अकाउंट में पैसा था।
इसी दौरान तेजी से विकास होता है यूपीआई का, जिसको तैयार किया गया था एनपीसीआई यानी कि National Payments Corporation of India के द्वारा। एनपीसीआई ने इस समय यूपीआई को तैयार किया। लोगों को मजबूरी समझना था तो लोगों ने मजबूरी समझी, लोगों ने तकनीकों से जुड़ाव समझा और लोगों ने खुद को तकनीकों से किसी भी रूप में जोड़ा हो, लेकिन सबने जोड़ा, यूपीआई को समझा, यूपीआई को समझते हो डिजिटल पेमेंट की तरफ आगे बढ़े। और उस समय वास्तव में चीजें ऐसी थी देश भर के अंदर कि बहुत ज्यादा लिमिटेशंस हो गई थी कैश को लेकर के, मजबूरन सबको बढ़ना पड़ा यूपीआई की तरफ, डिजिटल पेमेंट्स की तरफ आना पड़ा। और उसी समय से हम लोग देखते हैं कि देश भर में तेजी से यूपीआई का विकास हुआ। यूपीआई का विकास इतना ज़्यादा तेजी से हुआ कि अब हम देख रहे हैं कि जीवन यूपीआई से इतना जुड़ गया है कि इसके बिना कुछ हो ही नहीं रहा है। इतना तक देखने को मिल रहा है कि पाँच पाँच रुपए की पेमेंट भी लोग यूपीआई से कर दे रहे हैं। ये जीवन की सच्चाई बन गई है। तो अपने आप में आंकड़े जो हैं बहुत ज़्यादा खास हैं और हमें बहुत ही नई नई चीज़ों को दिखा भी रहे हैं। सिर्फ इतना ही नहीं दिखा रहे हैं, यहाँ पर यह बात भी पता लगती है कि जुलाई महीने में आया डाटा हमें यह बताता है कि अब डिजिटल पेमेंट्स या यूपीआई से थ्रू पेमेंट जो है वह बहुत ज़्यादा तेज़ी से हो रही है। जुलाई के महीने का डाटा यह बताता है कि, कि चौदह दशमलव चार चार बिलियन पेमेंट्स हुई हैं इस दौरान। ये अपने आप में एक तेजी से वृद्धि को दर्शा रहा है। वहीं दूसरी खास बात आपको यह भी समझनी होगी कि इस दौरान डिजिटल ट्रांजैक्शंस में भी तेजी से वृद्धि हुई है। अगर हम लोग वार्षिक अनुमान समझे तो डिजिटल ट्रांजैक्शंस के मामले में 35% की वृद्धि जनरली हम लोग देख रहे हैं। और इस 35% की वृद्धि के दौरान यह भी पता चल रहा है कि जनरली बीस दशमलव छः चार ट्रिलियन रुपीस का ट्रांजैक्शन हम लोग एनुअली कर दे रहे हैं, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी राशि है। इतना ट्रांजैक्शन हम लोग सोचें तो सामान्य वर्ग को जोड़ करके ही संभव हो पा रहा है और सब कुछ डिजिटली इतने महत्वपूर्ण, इतने खास रूप से हो पा रहा है, वरना पहले इस प्रकार के डाटा हम लोग को देखने को नहीं मिलते थे। तो हम लोगों ने तकनीकों से जुड़ते हुए चीज़ों को सुधारा है, बहुत तेज़ी से हम लोग आगे बढ़े हैं और चीज़ों को अडॉप्ट किया है हम लोगों ने। एक हमारी वो जनरेशन जो कहती थी कि हम लोग नाम नहीं लिख पाते हैं ठीक से, जिन्हें नाम लिखना नहीं आता, आज के समय में वे लोग भी यूपीआई के थ्रू पेमेंट्स करने में बहुत ज़्यादा सहज है, ये भी देखने को मिल रहा है। दूसरी खास बात, चीज़ें हम लोग जब समझ रहे हैं तो ये बात हो गई कि तकनीकों से जुड़ते हुए हम लोग कैसे कैसे आगे बढ़े, डिजिटलाइज कैसे हुए। सभी चीज़ों के पीछे अगर खास भूमिका देखें तो स्मार्टफोन के थ्रू ही सब कुछ संभव हो पाया। दरअसल भारत का स्मार्टफोन मार्केट भी बहुत ज़्यादा बड़ा है। वर्ष 2023 का आंकड़ा बताता है कि स्मार्टफोन शिपमेंट 146 मिलियन हुआ था, जो वर्ष 2022 की तुलना में थोड़ा सा ज़्यादा था। वर्ष 2022 में 144 मिलियन का हुआ था स्मार्टफोन शिपमेंट, जो बढ़ करके 2023 में 146 मिलियन देखा गया। हालांकि बहुत ज़्यादा वृद्धि नहीं है, लेकिन वर्ष दस वर्ष हम लोग एक प्रतिशत का अंतर ही जनरली देख पाते हैं, इससे ज़्यादा बहुत अधिक परिवर्तन नहीं होता। लेकिन ये जो नए आंकड़े आए हैं बता रहे हैं कि भारत की सूरत अब बदल रही है। अब भारत वो भारत नहीं रहा है जिसको पिछड़ा माना जाता था, जिसके लोगों को गरीब माना जाता था। अब लोग हम अलग अलग विकल्पों को खोज कर तकनीकों से जुड़ते हुए चीज़ों को सुधार रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं और जल्द ही हम देखेंगे कि एक विकसित भारत का निर्माण भी हो ही जाएगा। हालांकि फिलहाल आप लोग मुझे इस एक प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। बेहद सरल सा प्रश्न है। भारत में नोटबंदी निम्नलिखित में किस वर्ष हुई थी? 2015, 16, 17 या 18? अपना आंसर मुझे कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। और वीडियो पसंद आई है, इन्फॉर्मेटिव लगी है तो बाकी साथियों तक शेयर ज़रूर करना है। वीडियो को लाइक के बिना नहीं जाना है और ऐसी वीडियोस के लिए बने रहना है sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पे। बाकी फिर जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो में कुछ नए विषयों के साथ, लेकिन तब तक के लिए दीजिए मुझे विदा। Thank you so much.